जब शोमी ने अपना लेटस्ट फ्लैक्शिप MI9 लाँच किया था तो उसी टाइम रेड्मी जो की MI की ही एक सबस्टिडुरी कम्पनी है ने एलान किया था कि वो भी अपने ब्रैंड का एक फ्लैक्शिप फॉन लेकर बहुत जल्द आएंगे तब ही से एक्सपेक्टेशन्स बहुत जादा है उस फोन से और इसी एक्साइटमेंट के बीच में रेड्मी ने अपना फ्लैक्शिप फॉन लाँच किया है चाइना में जिसका नाम रेड्मी ने रखा है रेड्मी के 20 प्रो जहां के का मतलब है किलर एंड 20 का मतलब ये है कि 2020 में भी ये फोन फ्लैक्शिप किलर ही बना रहेगा नो देट इस टॉल क्लेम बाई रेड्मी पर नो डाउट रेड्मी का के 20 प्रो एक बहुत ही शांदार फोन है रेड्मी के 20 प्रो आता है 6.4 इंच के नॉचलेस सैमसंग एमिलेड डिस्पले के साथ विद फुल एजडी प्लस रेजिलूशन जो देखने में बहुत ही खूबसूरत और वाइबरेंट लगती है प्लस इसकी स्क्रीन टू बॉडी रेश्यू 92 परसंट की है जो इसे बहुत ही इमर्सिव और बढ़िया बना देती है और इसमें डीसी डिमिंग का फीचर आपको मिलता है जो आईस प आपको एक पॉपप सेल्फी कैमरा मिलता है जो 20 मेगापिक्सल का है विद एफ 2.2 अपिचर एंड ये एक डीसेंट कैमरा होगा लेकिन रेड्मी के ट्वंटी प्रो के बैक में आपको एक ट्रिपल कैमरा मॉड्यूल मिलता है विच इसमें आपको एक 48 मेगापिक्सल का प् बड़ जो चीज शांदार है वो है इसका 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस वाला कैमरा जो 124 डिग्री वाइड है एंड काफी यूसफुल है प्लस ये डीसेंट इमेजिस क्लिक करके देता है आपको अलसो इसका तीसरा कैमरा आता है 8 मेगापिक्सल का 2x ओप्टिकल जूम के साथ जो इस कैमरा सेटप को बहुत ही वर्सिटाइल बना देता है हाववेवर M.I.9 की तरह आपको मैक्रो लेंस नहीं मिलता है इसमें पर ये 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है अट 60 फ्रेम्स पर सेकंड अलसो आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते है नहीं होगी पर इसकी वीडियो क्वालिटी फ्लेक्शिप लेवल की नहीं होगी पर इसकी फिनिश बहुत ही शांदार है मुझे personally इसका black color bag बहुत ही premium एं classy लगता है और overall build quality कमाल की है इस phone की glass and metal construction इस phone को बहुत ही sturdy बना देता है and you even get a headphone jack in this phone जो support करता है high resolution sound but 191 grams के weight के साथ थोड़ा भारी लगेगा ये phone आपको पर आजकल Samsung को छोड़ कर सारे phones ऐसे ही हो गए है पर उसका reason ये भी है कि इस phone में आपको 4000 mAh की शांदार battery मिलती है जो कमाल की battery life provide करती है आपको and that along with the 27 watt fast charging support बहुत ही शांदार option बना देती है इसे and बहुत ही शांदार है Redmi K20 Pro की performance ये phone आता है Snapdragon 855 processor के साथ and that along with the Adreno 640 GPU provide करती है आपको कमाल की performance ना सिरफ heavy multitasking बट intense gameplay में भी ये phone मखन की तरह चलेगा plus Redmi ने Game Turbo 2 and 8 layer cooling technology use की है इस phone में चो इसे gamers के लिए एक बहुत ही शांदार phone बना देती है and that is a very cool thing by Redmi also Redmi K20 Pro में आपको मिलता है 7th generation optical in display fingerprint scanner जो बहुत ही reliable and fast है of course ultrasonic fingerprint scanner जितना secured नहीं है but it does the job pretty well and fast also इस phone में आपको पीछे की तरफ NFC मिलती है and dual GPS technology भी मिलती है and ये small features काफी useful होते हैं long term में and finally Redmi K20 Pro का 6 GB RAM and 64 GB internal storage वाला variant चाइना में launch हुआ है पच्छी सो यूएन का यानि इंडिया में ये 25 से 26 अजार उपे के अराउंड आएगा and इसका 128 RAM वाला variant आपको पड़ेगा 28,000 रुपीस के around and at that price it is an amazing phone बट सिरफ 31 और 32,000 रुपे में आपको OnePlus 7 भी मिल रहा है जो triple camera के साथ तो नहीं आता लेकिन still OnePlus का UI सबसे अच्छा and light है अगर Android की बात करें तो वही Redmi K20 Pro में आपको MIUI 10 मिलता है which is based on Android 9 Pie and it is not bad either ये भी अपने आप में काफी अच्छा है and बहुत ही जल MIUI 11 भी आने वाला है जो सबसे बहले आपको इनी phones में देखने को मिलेगा लेकिन जो चीज इस बार Redmi K20 Pro में आपको नहीं मिलेगी वो है एक Micro SD Card Slot जी हां Micro SD Card Slot नहीं मिलता है आपको Redmi K20 Pro में तो अगर आप इस phone के साथ जाना चाहते हैं तो at least 128 GB variant जरूर लीजेगा बढ़ ओवराल 30,000 रुपे के अंदर एक शानदार स्क्रीन, कमाल के लुक्स, बहुत ही वर्सिटाइल कैमरा एंड गजब की परफॉर्मेंस के साथ Redmi K20 Pro एक बहुत ही शानदार ओफरिंग है और सबसे अच्छी बात यह है कि ये phone बहुत ही जल्द इंडिया में लॉंच होने वाला है कहा जा रहा है कि जून के मिडिया एंड तक ये phone इंडिया में लॉंच हो जाएगा और इसी के साथ हम आज का ये वीडियो समाब्द करते हैं हम उमीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आया है तो प्लीज इसे शेर कीजेगा अपने फ्रेंड्स के साथ on your social media profiles और हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में टेक कियर